बच्चों, क्या हालचाल आप सभी के डियर स्टूडेंट्स। NAVDEEP SIR की फिजिक्स की क्लास में आप सभी का स्वागत है प्यारे बच्चों। तो अपने जो चल रहा था फिजिक्स का chapter number 5 electric current part number अपने इसका <clears throat> 18 आज discuss करने जा रहे हैं। टॉपिक देखो, जो अपने दो टॉपिक हैं मेन, हालांकि ये आपके अब वाले सिलेबस में नहीं इंक्लूड किए हुए, लेकिन आपको पढ़ने हैं ELECTRIC ENERGY और ELECTRIC POWER, ठीक है ना। बहुत ही बढ़िया टॉपिक है, दोनों अच्छे टॉपिक हैं, तो आपको अच्छे तरीके से इनको तैयार करना होगा और अच्छे तरीके से समझने की ट्राई करेंगे। तो चलो बच्चों स्टार्ट करते हैं अपने आज की वीडियो एक नई एनर्जी के साथ डियर स्टूडेंट। जो <clears throat> पहला जो अपना टॉपिक है वो है ELECTRIC ENERGY, ठीक है ना। बहुत ही अच्छे तरीके से समझना आपको, तो बहुत ही अच्छे तरीके से समझना और बहुत ही अच्छे तरीके से आपको तैयार करना है टॉपिक। तो सबसे पहले अपने ELECTRIC ENERGY की डेफिनेशन पढ़ते हैं। डेफिनेशन क्या है इसकी, तो क्या होती है ELECTRIC ENERGY कि इसमें देखो total work done by a source of electric current या फिर electric cell to flow and maintain the electric current in a circuit is called ELECTRIC ENERGY, ठीक है ना। यानी कि क्या होती है कि जब अपने क्या, क्या करते हैं, किसी भी सर्किट में करंट फ्लो करवाते हैं, तो करंट फ्लो किसके थ्रू करवाते हैं, ज़्यादातर जो आपके इलेक्ट्रिक सर्किट है फिजिक्स में अपने यूज करते हैं उसमें बैटरी के थ्रू अपने करंट फ्लो करवाते हैं। या आप क्या है कि जो घरों में जैसे लाइट आती है तो वो कोई अलग मीडियम से हो सकता है कि वो क्या है उसमें एसी करंट आता है। तो जनरली अपने जो फिजिक्स के प्रैक्टिकल होते हैं उसी बेस पर अपने कह रहे हैं कि अपने क्या करते हैं कि ELECTRIC CURRENT जो फ्लो करवाते हैं वो सेल की हेल्प से करवाते हैं। अब होता क्या है कि उस सेल से जब करंट फ्लो करवाते हैं तो सेल को क्या करना पड़ता है, करंट फ्लो होता क्या है, इलेक्ट्रॉन का फ्लो होता है ना बच्चों, इलेक्ट्रॉन के फ्लो को ही अपने करंट फ्लो बोल, तो इलेक्ट्रॉन के फ्लो को ही करंट फ्लो बोलते हैं। तो अब देखो क्या होता है कि आपको पता है कि जो बैटरी होती है वो पोटेंशियल डिफरेंस जनरेट करती है पहले तो दो एंड्स के बिटवीन। अब दो एंड्स के बिटवीन पोटेंशियल डिफरेंस जब जनरेट हो गया तो बैटरी क्या करती है, इलेक्ट्रॉन पर फोर्स लगाती है। पोटेंशियल डिफरेंस जनरेट होने से फोर्स लगता है और उसी फोर्स के कारण क्या होता है, इलेक्ट्रॉन मूव होते हैं। मतलब बैटरी को वर्क करना पड़ता है इलेक्ट्रॉन को मूव करवाने के लिए। या आप ऐसे बोल सकते हो कि बैटरी को वर्क करना पड़ता है किसके लिए, जब आपको किसी सर्किट में करंट फ्लो करवाना है उसके लिए, ठीक है ना। तो उसके लिए वर्क डन करना पड़ेगा बैटरी को। तो अब वही वर्क डन क्या होगा, वही वर्क डन आपका क्या है, ELECTRIC ENERGY की फॉर्म में जो आपका सर्किट है उसमें स्टोर हो जाएगा। या आप ऐसे कह सकते हो कि जो ELECTRIC CURRENT होता है वो एक टाइप की ELECTRIC ENERGY ही होती है, ठीक है। तो उसके लिए क्या है, वो एनर्जी आती कहाँ से है, वर्क डन से आती है जो बैटरी करती है, या फिर जो करंट का सोर्स करता है या इलेक्ट्रिक सोर्स जो वर्क करता है उसी के वर्क डन से क्या मिलता है अपने को, ELECTRIC ENERGY मिलती है बच्चों। समझ आई इतनी बात आपको, तो डेफिनेशन समझ आ गई। अब इसका फॉर्मूला देखो क्या होता है कि for a given circuit let electric current I is flowing for time T. भी अपने एक सर्किट लेते हैं, यहाँ पे कोई लिया नहीं हुआ नहीं है, वैसे इसका कोई डेरिवेशन नहीं है, अपने सिंपली समझते हैं भी अगर कोई भी सर्किट है उसमें आई तो करंट फ्लो हो रहा है और कितने टाइम के लिए हो रहा है, टी टाइम के लिए हो रहा है। तो अब देखो charge flow in time T, यानी टी टाइम में जो चार्ज फ्लो होगा उसकी अमाउंट क्या होगी? तो Q is equal to I T होता है, आपको पता है चार्ज की वैल्यू निकालनी है, करंट और टाइम दिया हुआ आपको, तो Q is equal to I T formula होता है। अब देखो एक चीज़ मैं आपको अभी बता देता हूँ सबसे पहले कि जो अपने अब निकालने जा रहे हैं फॉर्मूला उसका प्रोसेस क्या रहेगा, ठीक है। अपने अभी बोला अपने किसका फॉर्मूला निकाल रहे हैं, ELECTRIC ENERGY का, और वो एनर्जी कहाँ से आती है, वर्क डन से आती है। तो वर्क डन निकालने के लिए आपको पता है कि जब भी इलेक्ट्रिसिटी में ये जो ये ब्रांच है फिजिक्स की इलेक्ट्रोस्टैटिक्स, इसमें अपने को वर्क डन जब निकालना होता है तो अपने क्या करते हैं, W is equal to Q V formula लगाते हैं, ठीक है ना। क्यू वी फॉर्मूला लगाते हैं और यही वर्क डन होगा। यही वर्क डन क्या बनेगा, ELECTRIC ENERGY बन जाएगा। ELECTRIC ENERGY की फॉर्म में क्या हो जाएगा, स्टोर हो जाएगा। तो अब देखो क्यू वी फॉर्मूला अपने को W is equal to Q V लिखना है, तो पहले Q की वैल्यू निकालेंगे, फिर V की, फिर दोनों से वर्क डन की वैल्यू, और इसी वर्क डन को अपने क्या बोल देंगे, ELECTRIC ENERGY बोल देंगे। ये प्रोसेस रहेगा फॉर्मूला निकालने का। तो तभी मैंने यहाँ से स्टार्ट किया है Q is equal to I T से। अब इससे देखो क्या हो जाता है, इससे आपको याद रह जाता है कि इस फॉर्मूले को कैसे निकालना है। जो ये अभी मैंने प्रोसेस बताई है ना, उससे आपको याद रह जाएगा, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट क्या है कि जब अब, अब अपने को नेक्स्ट चीज़ क्या निकालनी है, Q तो निकाल लिया, V निकालना है। तो if resistance of circuit is capital R, resistance capital R है, एंड अप्लाइड पोटेंशियल डिफरेंस या वोल्टेज इज V, जो पोटेंशियल डिफरेंस या वोल्टेज है V है, और I current flow हो रहा आपको पता है सर्किट में, तो V is equal to क्या हो जाएगा, I R हो जाएगा ओम्स लॉ से, ठीक है। ओम्स लॉ क्या कहता है कि V is equal to I R होता है, अपने को ये रिलेशन देता है। तो अब Q और V दोनों की वैल्यू अपने पास आ चुकी है, ठीक है। तो अब Q और V की जिस वैल्यू इसमें जब पुट करेंगे तो W is now work done to move Q charge by the electric source या इलेक्ट्रिक सेल आप लिख सकते हो। इलेक्ट्रिक सेल है, उसने Q charge को फ्लो करने के लिए कितना वर्क डन किया, तो W is equal to Q V। क्योंकि देखो एक्चुअल में ELECTRIC CURRENT होता क्या है, चार्ज ही तो होता है, चार्ज का फ्लो ही तो होता है, उसको ELECTRIC CURRENT बोल देते हैं। तो मतलब चार्ज से अपने ये वाला फॉर्मूला निकाल रहे हैं W is equal to Q V। तो अब Q की और V की वैल्यू पुट कर दो, Q is equal to I T था और V is equal to I R था, तो W is equal to क्या हो जाएगा, I T into I R। तो क्या हो जाएगा यहाँ पे, आई स्क्वेयर आर टी यहाँ पे आ जाएगा। समझ आई इतनी बात। तो W is equal to I square R T, और अपने इसको लिख देंगे कि this work done will be changed into the ELECTRIC ENERGY, यानी यही वर्क डन क्या हो जाता है, जो आपकी ELECTRIC ENERGY है उसकी फॉर्म में चेंज हो जाता है ये वर्क डन, ठीक है। तो ELECTRIC ENERGY का formula W is equal to क्या आ गया, आई स्क्वेयर आर टी, इसका फॉर्मूला आ गया है प्यारे बच्चों, ठीक है ना। तो ELECTRIC ENERGY का वैसे कोई सिंबल नहीं होता, अगर आपको कि सर सिंबल, तो सिंबल बुक में डब्ल्यू ही दिया हुआ आपको, तो डब्ल्यू ही लिख लो, इसको कोई ज़रूरत नहीं है इतने ज़्यादा सिंबल की, ठीक है ना।
तो ये फॉर्मूला आ गया। अब आपको पता है कि ये वाला फॉर्मूले में दो चीज़ें आ रही हैं, एक आई आ रहा है और एक आर आ रहा है, ठीक है। अब आपको यहाँ पर एक चीज़ और पता होगी कि ओम्स लॉ होता है वो इन वी, आई और आर तीनों में क्या बताता है, रिलेशन बताता है। तो इन तीनों में जब रिलेशन है तो आई और आर तो आ रहे हैं, तो अब एक फॉर्मूला तो आपका आई और आर की फॉर्म में बन रहा है, I square R T electric energy का। अब देखो अपने क्या है, आई और आर की फॉर्म में फॉर्मूला बना लिया। अब एक फॉर्मूला we और आर की फॉर्म में बन सकता है, भी आप क्या करो आई को गायब कर दो किसी ना किसी तरीके से इस फॉर्मूले में, V is equal to I R लगा के। और एक फॉर्मूला आपका आई और वी की फॉर्म में बन सकता है, भैया आप आर को गायब कर दो इसमें से और क्या करो आई और वी की फॉर्म में फॉर्मूला बना लो। तो अपने तीनों टाइप के फॉर्मूले इसमें बनाते हैं। एक जो फॉर्मूला आई और आर का वो तो अपने पास आ ही गया। अब आपको पता है V is equal to I R होता है, तो अब उससे निकालो फॉर्मूला। अब देखो V is equal to I R से from V is equal to I R, I की वैल्यू निकाल लो, पहले आई को गायब कर देते हैं, तो I is equal to V upon R आ गया, ठीक है। तो इस V upon are को इस आई स्क्वायर की जगह पुट कर दो तो ये बनेगा V square upon R square और इन टू में आर टी, तो आर स्क्वायर से आर कैंसिल, तो ये बन गया V square upon R T. और तीसरा जो वी और आई की फॉर्म में बनेगा वो वी आई टी बनेगा। अब ये फॉर्मूला आप खुद निकालोगे, खुद कैसे निकालोगे कि आप क्या करो, इसमें आई स्क्वायर आर है तो इसमें एक आई और आर की जगह आप क्या कर दो, we put कर दो, बस एक आई रह जाएगा आई स्क्वायर में से, तो इसकी जगह वी आ गया, ये आई है और ये टी पड़ी है, तो वी आई टी क्या बन जाएगा, तीसरा फॉर्मूला। निकाल के देख लेना आप खुद के खुद, इतना काम तो कर ही सकते हो ना, ठीक है। और एक चीज़ बता दूँ आपको, थोड़ा सा अजीब लग सकता है, आज मैंने राइटिंग इतनी साफ़ नहीं है, देखो पता है ठंड का मौसम है और नोट्स बनाने होते हैं तो क्या हाथ जम जाते हैं नोट्स बनाते बनाते, तो <clears throat> इसी कारण क्या है आपकी राइटिंग, वैसे तो हाथ गर्म करने की ट्राई करते हैं लेकिन सर्दियों में आपको पता ही है, तो इसी कारण क्या हो गया, आज मैं बाहर से कहीं आया हुआ था और आते ही नोट्स बनाने लग गया, तो नोट्स जब बनाए तो तब राइटिंग ऐसी हो गई, पेन धक्के से चला रहा था मैं, ठीक है, हाथ जमे हुए थे इस कारण ऐसे हो गया। तो <clears throat> बाकी आपको समझ आ रहा है, मुझे पता है, समझ में कोई दिक्कत नहीं है। अब नेक्स्ट देखो इसकी यूनिट और डायमेंशन, ये बुक में नहीं है इसकी यूनिट डायमेंशन वगैरह, लेकिन आपको करनी है। अब देखो ऐसा यूनिट ऑफ ELECTRIC ENERGY क्या होती है, जूल होती है, और ये मैं आपको लगवा रहा हूँ most important question for the competition exam. अब आप कहोगे कि सर इतना सिंपल क्वेश्चन आप मोस्ट इंपॉर्टेंट क्यों लगवा रहे हो, ठीक है, ये आपके मन में आ सकता है। तो उसका कारण ये है प्यारे बच्चों कि मोस्ट इंपॉर्टेंट लगाने का रीज़न भाई क्या है कि आपको पता है एनर्जी की यूनिट क्या होती है, जूल होती है। वर्क या एनर्जी की यूनिट आपने पिछले साल भी 11th में पांचवा चैप्टर था आपके वर्क एनर्जी पावर वाला, तो उसमें पढ़ा है कि आपने कि क्या होती है यूनिट इसकी, वर्क, वर्क या एनर्जी की होती है जूल, ठीक है। अब क्या है कि कई बार पेपर में आपसे पूछ लेते हैं कि what is the unit of rotational energy या what is unit of kinetic energy या what is the unit of पोटेंशियल एनर्जी, या फिर आपसे पूछ लेंगे what is the unit of electric energy, ठीक है। तो अब एनर्जी चाहे कोई भी हो, चाहे एनर्जी का कोई भी टाइप हो, जो उसकी यूनिट होगी ना वो कभी चेंज नहीं होती है। समझ आई? काइनेटिक एनर्जी की यूनिट भी जूल होगी, पोटेंशियल की भी जूल होगी, रोटेशनल की भी जूल होगी और इलेक्ट्रिक की भी जूल होगी। सारी जितनी भी एनर्जी टाइप है आपके पास उनकी यूनिट क्या होगी, जूल होगी। हाँ, एक क्वेश्चन जो मेन बेसिकली आता है, what is the unit of energy density, ठीक है। तो वहाँ बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, भाई एनर्जी यहाँ पे आ गया तो एनर्जी डेंसिटी क्या है, जूल ही लगा देते हैं। लेकिन एनर्जी डेंसिटी मतलब एनर्जी पर यूनिट वॉल्यूम होती है, तो उसकी जूल पर मीटर क्यूब होती है, ठीक है। लेकिन आपको एनर्जी की यूनिट, चाहे वो ELECTRIC ENERGY है चाहे वो कोई भी एनर्जी है, तो आपको आपके पास जो उसकी यूनिट आएगी वो जूल ही आएगी। आपने half C V square formula निकाला था कैपेसिटर में स्टोर्ड एनर्जी का, उससे निकाल के देख लो, यही आएगी जूल, ठीक है। जूल का जो फॉर्म होती है उसको बोलते क्या आपने, kilogram into metre square, kilogram into metre square पर सेकेंड स्क्वायर, ये जूल कहते हैं इसको अपने, ठीक है। तो ये आ गया। अब dimension M one L two T minus two, ये आपने ग्यारहवीं से पढ़ रहे हो उस डेफिनेशन को। और दूसरी एक चीज़ और यहाँ पे मैंने लिखी हुई है, एक तो सी जी एस यूनिट वो अर्ग होती है, ये आपने 11th में पढ़ा होगा। एक commercial unit of electric energy है, यह kilowatt hour, kilowatt into hour भी बोल सकते हैं इसको, कई जगह आपको किलोवाट इंटू आवर लिखा मिलेगा या किलोवाट आवर एक ही बात है, मतलब मल्टीप्लाई में है दोनों, या इसको शॉर्ट फॉर्म में क्या बोल देते हैं के डब्ल्यू एच, या इसको इलेक्ट्रिक यूनिट बोल देते हैं। अब ये यूनिट पता है कौन सा है, जो आपके घरों में लाइट का बिल आता है ना, तो आप कहते हो कि इतने यूनिट बिल आया है, ठीक है, मम्मी पापा कहते होंगे इतने यूनिट बिल आया अपना आया इस बार का या इस महीने का या पिछले दो महीनों का। तो यूनिट है ना जो वहाँ पे, वो ELECTRIC ENERGY की यूनिट है, ठीक है ना। आपको जो बिल देते हैं वो आपने कितनी एनर्जी अपने घर पे खर्च की, कितनी एनर्जी आपके घर पे खर्च हुई, उसका क्या देते हैं आपको, बिल देते हैं। समझ आई? अब यूनिट होती क्या है, यूनिट निकालते कैसे हैं एक यूनिट, वो सारा अपने पढ़ेंगे, ठीक है। वो मैंने यहाँ पे नहीं करवाया क्योंकि इससे नेक्स्ट पार्ट में वीडियो का बनाऊंगा, उसमें आपको सारी चीज़ें करवाऊंगा। मैं आपको बुक में दिखा देता हूँ। ये देखो बच्चों, <clears throat> ऐसा unit of energy is joule, ऐसा यूनिट जूल है। अब ये वाली चीज़ है ना जो नीचे लिखी हुई इतनी चीज़ है, ये मैं छुड़वा रहा हूँ आपको, ये मैं आपको नहीं करवा रहा हूँ। क्यों, रीज़न क्या है इसके पीछे कि ये, ये थोड़ा सा क्या है, ये वाला जो टॉपिक है ना, ये जो मैं यहाँ पे करवाया है टॉपिक आपको, ये वाला टॉपिक क्या है, थोड़ा सा ज़्यादा समझने वाला है, क्योंकि ये डेली लाइफ साइंस है, अपने जो डेली लाइफ में काम आती है वो वाली,
या वो वाली फिजिक्स कह सकते हो आप, ठीक है। तो डेली लाइफ वाली चीज़ों को मैं अलग से आपको तैयार करवाता हूँ। कारण क्या उसका कि कल को आपको पूछ ले कोई जना भी एक यूनिट होता क्या तू बता, ठीक है। तो तब आप क्या है, अगर निरुत्तर हो गए तो वो क्या, वो क्या कहेगा कि हाँ ऐसी फिजिक्स पढ़ी है तूने, ऐसी साइंस ले, ले रखी है। तो जो अपने डेली लाइफ या एवरीडे लाइफ की साइंस होती है, जो अपने घरेलू कामकाज में काम आती है या अपने जो घटनाएँ देखते हैं सामान्य जीवन में, वो वाली जो साइंस होती है ना, या वो वाली फिजिक्स हो चाहे केमिस्ट्री हो चाहे बायो कोई भी हो, उसकी अपने को नॉलेज होनी चाहिए, ठीक है ना। तो तभी मैं आपको क्या है ये वाली चीज़ अलग से करवाता हूँ, बस इसी कारण, ठीक है ना। तो तभी मैंने एक तो ये वाला इतना टॉपिक छोड़ दिया और एक ये लास्ट वाला ये वाला टॉपिक आएगा आगे पावर वाला, ये भी मैंने छोड़ दिया। ये आपको नेक्स्ट जो 19वां पार्ट होगा अपने चैप्टर का उसमें करवाऊंगा, ठीक है ना। अब नेक्स्ट देखो आप बच्चों ELECTRIC POWER. भी ELECTRIC POWER क्या होती है? तो सबसे पहले आपको ELECTRIC POWER करने से पहले ये पता होना चाहिए कि पावर क्या होती है, ठीक है। तो पावर आपने प्रीवियस ईयर पढ़ रखा है, जो पांचवा चैप्टर मैंने अभी बताया था वर्क एनर्जी पावर वाला, कि work done in per unit time या वर्क डन अपॉन टाइम, यानी कि एक सेकंड में जितना वर्क डन होता है उसको अपने पावर बोल देते हैं, या आप कह सकते हो कि रेट ऑफ वर्क डन, ठीक है, उसको भी पावर। जैसे आप कह सकते हो कि rate of, rate of change in velocity, velocity में चेंज की रेट जो होती है उसको अपने एसेलरेशन कह देते हैं। मतलब जब टाइम से डिवाइड करना हो तो वहाँ पे रेट वर्ड आ जाता है। तो वही चीज़ यहाँ पर है, ठीक है। यहाँ पे क्या हो जाएगा, in an electric, in any electric circuit the work done per second या rate of work done by the electric source या इलेक्ट्रिक सेल भी लिख सकते हो आप यहाँ पे, इज कॉल्ड ELECTRIC POWER। यानी कि क-, जो इलेक्ट्रिसिटी है अपनी या कोई भी इलेक्ट्रिक सर्किट है उसमें आपको पता है वर्क डन होता है। वो वर्क डन कौन करता है, बैटरी करती है, ठीक है। तो बैटरी जब वर्क डन करती है तो क्या है कि वो वर्क डन आपका एक सेकंड में कितना वर्क डन करती है बैटरी, यानी पर सेकंड कितना वर्क डन हो रहा है उस बैटरी से, या पर सेकंड कितनी एनर्जी आपके सर्किट में आ रही है, उसको अपने क्या बोल देते हैं, ELECTRIC POWER बोल देते हैं, ठीक है। मतलब पावर है तो वर्क डन ही, बस एक सेकंड का वर्क डन है। जो आपने मान लो कि 10 मिनट तक आपने क्या किया कि कोई लाइट जलाई, ठीक है, 10 मिनट तक लाइट जलाई तो लाइट में क्या हुआ, लाइट एनर्जी मिली अपने को। वो एनर्जी पीछे से कहाँ से आ रही है, जो आपका को-, जैसे मान लो बिजली घर है या जहाँ पे, अ, इलेक्ट्रिसिटी का प्रोडक्शन हो रहा है वहाँ से आ रही है वो एनर्जी। तो वो एनर्जी किसमें, जूल में है। मतलब कितने जूल एनर्जी आपकी, मान लो 10 मिनट में आपने कह दिया अभी टोटल 600 जूल एनर्जी होगी, ठीक है। तो अब आपको कह दे भी एक सेकंड में कितनी एनर्जी इसने ली, तो वो एक सेकंड वाली एनर्जी को ही अपने क्या बोल देंगे, पावर बोल देंगे। मतलब पावर में क्या फर्क आ जाता है, एक सेकंड की एनर्जी लेते हैं या यूनिट टाइम की एनर्जी। यूनिट टाइम का मतलब एक मिनट भी हो सकता है, एक घंटा भी हो सकता है, ठीक है। तो यूनिट टाइम में आपके सर्किट में कितनी एनर्जी यूज हुई या कितनी एनर्जी आपके जो सेल है उसने दी या इलेक्ट्रिक सोर्स है उसने दी, उसको अपने क्या बोल देते हैं, ELECTRIC POWER बोल देते हैं। समझ आई? या इसकी सेकंड डेफिनेशन भी आपकी बुक में दे रखी है क्या, कि the loss of energy per second in an electric circuit is called ELECTRIC POWER। यानी किसी सर्किट में जो लॉस हो रहा है एनर्जी का, ठीक है,
उसको अपने क्या बोल देते हैं, पर सेकंड एनर्जी का जो लॉस हो रहा है उसको अपने ELECTRIC POWER बोल देते हैं। भैया आप क्या है कि एनर्जी आप क्या करते हो, जैसे हवा लेते हो, गर्म हवा लेते हो हीटर से, अब जो सर्दी का मौसम है तो इसमें गर्म हवा लेते हो, तो अब क्या हो रहा है कि आपकी जो ELECTRIC ENERGY है वो हीटर के पास आ रही है, हीटर, हीटर उसको किसमें कन्वर्ट कर रहा है, मैकेनिकल एनर्जी में। मैकेनिकल एनर्जी से मोटर घूमती है, उससे पंखा चलता है, और वही मैकेनिकल एनर्जी चेंज होकर अपने को एयर की फॉर्म में या गर्म हवा की फॉर्म में मिलती है, ठीक है ना। तो इस प्रकार एनर्जी कन्वर्ट होती रहती है। तो उस कन्वर्ट करने में एक सेकंड में जितनी एनर्जी लगी तो उसको अपने क्या बोल देंगे, ELECTRIC POWER बोल देंगे, ठीक है। तो इसमें ज़्यादा अगर किसी बच्चे की इतनी ज़्यादा नहीं समझ में आती ना, मैं तो क्या है कि सारा कुछ डिटेल में बता देता हूँ कि कोई छूटे ना, मुझे ऐसे होता है कि कोई चीज़ रह ना जाए, इस कारण मैं आपको बता देता हूँ, समझ आई बात। तो अब अगर किसी बच्चे को ऐसा लगता है कि ये तो बहुत ज़्यादा हो गया, तो आप ओनली डेफिनेशन याद कर लो, पेपर में डेफिनेशन ही पूछेगा, बाकी चीज़ें मैं आपको इसीलिए करवाता हूँ क्योंकि आपके फिजिक्स क्या है रट्टा ना लगे, आपको हर एक चीज़ का पता हो। क्योंकि मेरा जो फॉर्मूला है वो यही है फिजिक्स पढ़ाने का कि मैं क्वालिटी एजुकेशन की बात करता हूँ, मतलब जो चीज़ आपको पढ़ाई जाए उसमें क्वालिटी हो, क्वांटिटी ना हो। भाई मैंने इतने टॉपिक इतने दिन में करा दिए, अभी पाँच दिन में मैंने तो पचास टॉपिक करा दिए, वो चीज़ में मैं विश्वास नहीं करता। पाँच दिन में चाहे आपको दस टॉपिक कराऊं या पाँच दिन में पाँच ही करवाऊं, लेकिन करवाऊंगा ऐसे कि आप कभी नहीं भूल पाओगे, ठीक है ना। अब नेक्स्ट क्या है इसका फॉर्मूला, तो फॉर्मूला क्या है, आपके पास वर्क डन है ही, उसको टाइम से भाग दे देना है, टाइम से डिवाइड कर देना है। तो let work done by an electric source to flow the electric current is W, then time T, in time T, यानी कि किसी इलेक्ट्रिक सोर्स ने जो डब्लू वर्क डन है टी टाइम में किया, ठीक है, तो जो ELECTRIC POWER होगी वो P is equal to W upon T होगी। अब कई बच्चे सोचते हैं कि सर ये डब्लू अपॉन टी क्यों होगी, उसका रीज़न देखो, मैं आपको एक देखो, अगर मैं आपको कहूँ कि दस पेन का रेट पचास रुपये है तो एक का निकालो, तो आप क्या करते हो, इस वाले दस को क्या करते हो, इस पचास से डिवाइड कर देते हो, सॉरी पचास को इस दस से डिवाइड कर देते हो, पचास बटा दस, और आप कहोगे कि सर पाँच रुपये का एक पेन आता है, ठीक है। अब वही चीज़ यहाँ पे है कि अगर मैं कहूँ टी टाइम में आपकी जो बैटरी है या कोई भी इलेक्ट्रिक सोर्स है वो डब्लू वर्क कर रहा है, तो एक सेकंड में कितना करेगा, तो आप कहोगे कि सर डब्लू अपॉन टी करेगा। और एक सेकंड में वर्क डन को ये अपने क्या बोल देते हैं, पावर बोल देते हैं, पी से इसको शो करते हैं। समझ आई, फॉर्मूला आ गया डब्लू अपॉन टी का। अब नेक्स्ट क्या है, डब्लू के अपने पास तीन फॉर्मूले थे ऊपर, जो ELECTRIC ENERGY के ये वाले तीन फॉर्मूले थे, ठीक है। अब इन तीनों फॉर्मूलों से अपने पावर के तीन फॉर्मूले निकाल लेते हैं। भी आपको क्या करना है, जो डब्लू आ रहा है डब्लू में टी को डिवाइड कर देना है बस, वो पावर के फॉर्मूले आ जाएँगे। तो आई स्क्वायर आर टी में टी से डिवाइड किया, I square R V square R T से किया तो वी स्क्वायर आर, और वी आई टी में टी से डिवाइड किया तो वी आई। यानी कि ये देखो फॉर्मूला कितना बढ़िया आ रहा है, जैसे ओम्स लॉ में पढ़ती हैं V is equal to I R, वैसा ही फॉर्मूला वी आई, यानी वोल्टेज और करंट का जो मल्टीप्लिकेशन है वो क्या होता है, पावर होता है। और ये फॉर्मूला आपके आगे भी काम आएगा।
टेंथ चैप्टर में, टेंथ चैप्टर में काम आएगा ट्रांसफार्मर वाले टॉपिक में, ठीक है ना। तो वहाँ इस फॉर्मूले को, और बाकी ये दोनों फॉर्मूले, तीनों फॉर्मूले आपको याद होने चाहिए पावर के। अब नेक्स्ट है इसकी यूनिट और डायमेंशन। तो यूनिट आपने पढ़ ही रखी है पावर की क्या होती है। अभी ELECTRIC POWER है तो पावर तो पावर ही है, चाहे इलेक्ट्रिक हो चाहे कोई भी हो, ठीक है। तो पावर का जो फॉर्मूला होता है वो डब्ल्यू अपॉन टी होता है, तो डब्ल्यू की यूनिट जूल और इसकी टी की सेकंड, तो जूल बटा सेकंड को अपने वॉट कह देते हैं। क्या कहते हैं? वॉट कह देते हैं। और one watt is equal to, ये एच मत समझ लेना, डबल टी है, ठीक है ना। मैंने ऐसे करके क्या कर दिया, इकट्ठा लगा दिया दोनों पर। तो one watt is equal to one joule बटा वन सेकेंड, ठीक है। तो ये सिंपल सा फॉर्मूला वैसे ही लिखा हुआ बुक में लिख दिया। अब इसकी जो यूनिट है वॉट तो आपने पढ़ ली, लेकिन दो तीन यूनिट और हैं जो काम में आती हैं, और उसमें एक सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट यूनिट देखो kilo watt, mega watt, horse power, ये तीन यूनिट और चलती हैं इसकी, जो डोमेस्टिक यूनिट या जनरल यूनिट इनको बोल देते हैं, ठीक है। अब किलो वॉट क्या होता है, वन किलो वॉट टेन की पावर थ्री वॉट होता है, ये याद रखना है। वन मेगा आपको टेन की पावर सिक्स, मेगा जहाँ पे आता है वहाँ सिक्स आ जाता है टेन की पावर। अब आता है एक हॉर्स पावर, ठीक है। ये क्या है, जैसे अपने इंजन्स होते हैं ना कार के या किसी और ट्रैक्टर के, उसका इंजन की पावर को मापते हैं अपने, ठीक है। तो ये हॉर्स, ये भी पावर का है। वन हॉर्स पावर आपका सेवन फोर सिक्स वॉट के इक्वल होता है, ठीक है, सात सौ छियालीस वॉट के इक्वल होता है ये हॉर्स पावर। और ये कंपटीशन के लिए आज से, आपके पेपर के लिए आज से इंपॉर्टेंट है, वन वॉट वाला, ठीक है, सॉरी वन हॉर्स पावर वाला, वन एच पी लिखा हुआ अभी मिल जाएगा आपको कई जगह, तो आपको वो याद रखना है भी ये क्या है, हॉर्स पावर है। तो ये बच्चों आपकी आज की वीडियो थी, ठीक है। अब क्या है कि कई बच्चे सोच रहे होंगे कि सर जो पार्ट रह गया उसको इसके अंदर ही करवा देते, तो वो वीडियो क्या है पच्चीस मिनट के करीब की बननी थी। अब आप देख लो इस टाइम वीडियो आपकी इक्कीस मिनट की लगभग हो चुकी है, ठीक है। तो इक्कीस मिनट और पच्चीस फिर छियालीस सैंतालीस मिनट, इतना टाइम, इतना लंबा टाइम जो मैंने देखा है, मैंने पहले एक बावन मिनट की वीडियो भी अपलोड की है, पचास बावन मिनट की, तो उसको सबसे कम जनों ने देखा है, बहुत ही कम स्टूडेंट ने उसको देखा है, मतलब स्टूडेंट लाइक नहीं करते उस चीज़ को। और इतना ज़्यादा टाइम मुझे पता है फिजिक्स झेली भी नहीं जाती है, ठीक है ना, फिजिक्स को झेलना मुश्किल हो जाता है, तभी मैं वीडियो थोड़ी छोटी बनाने लग गया हूँ। इससे बच्चों को समझ भी आ जाए फिजिक्स, और क्या है उनको इंटरेस्टिंग भी लगे, बोर भी ना हो, और टॉपिक भी अपना हो जाए। तो अब वो वाला टॉपिक अब कम से कम पच्चीस मिनट का था, इससे आगे जो है, हालांकि उसमें इतना ज़्यादा कुछ नहीं है, लेकिन अपने क्या है जनरल जो डेली लाइफ में काम आने वाली चीज़ें हैं वो उसमें करेंगे। काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो होगी नेक्स्ट टाइम। तो आप ऐसे मत समझना कि सर हमें एक दिन छोड़ के दे रहे हैं वीडियो या और। देखो बच्चों, मैं भी नहीं चाहता कि मेरा चैनल क्या है ग्रो ना करे। अब मैं वीडियो डालता हूँ, उसका फ़ायदा मुझे ही होता है, व्यू आते हैं, ठीक है, लाइक आते हैं आपके, तो उससे फ़ायदा तो मुझे ही होता है ना। तो आ, एस, आप मुझे ये बताओ कि कोई बंदे को किसी चीज़ में फ़ायदा हो रहा हो और वो बंदा फिर भी उस काम को ना करे, तो उसका एक ही रीज़न हो सकता है भी कोई ना कोई मजबूरी है इसकी, इसके करने के पीछे। इसको फ़ायदा तो हो रहा है लेकिन कर नहीं रहा है। अब मजबूरी क्या है वो भी आपको चलो बता देता हूँ कि आप मेरे बच्चे हो, ठीक है, सब पढ़ते हो मुझसे, आपसे फैमिली की तरह यानी कि अपना रिलेशन हो गया है, यूट्यूब फैमिली कहता हूँ मैं तो इसको। देखो बच्चों, मैं हूँ बेरोजगार, अभी तक जॉब नहीं लगा, प्राइवेट जॉब करता था, वो भी लॉकडाउन के कारण ठप हो गई है। और मुझे क्या है कि अभी राजस्थान में रीट की भर्ती आई है, टीचिंग एग्ज़ाम आया हुआ है, ठीक है, टीचिंग एग्ज़ाम की भर्ती, तो उसकी मैं खुद तैयारी कर रहा हूँ। अब क्या है, उसकी तैयारी भी करता हूँ, साथ में आपको भी पढ़ाता हूँ, वीडियो भी तैयार करता हूँ, और वीडियो का भी डबल काम है, INGLISH MEDIUM की अलग, हिंदी मीडियम की अलग, क्योंकि अगर मैं मिक्स पढ़ाता हूँ तो वो समझ नहीं आता, वो क्या है कि मिक्सर सा हो जाता है, मुझे भी नहीं अच्छा लगता मिक्स पढ़ाना। तो इसी कारण क्या है कि जो आपकी वीडियोज़ हैं उसको बनाने में टाइम लग जाता है। अब भी मैं आप ऐसे मानो, ऐसे आपको सही बात बता रहा हूँ मैं, कोई गप नहीं मार रहा मैं, कि कम से कम 10-12 घंटे की मेरी सीटिंग है, ठीक है ना। उसमें आपका क्या है, आपके नोट्स भी बनाने होते हैं, हिंदी मीडियम के अलग बनाने होते हैं, INGLISH MEDIUM के अलग, मुझे खुद की तैयारी, खुद के लेक्चर भी लगाने होते हैं, तैयारी करता हूँ ऑनलाइन, तो सब कुछ काम होता है बच्चों। तो आप ऐसे मत समझा करो, अगर मान लो किसी दिन मैंने वीडियो नहीं अपलोड की, 2 दिन नहीं की, तो आपको ऐसे लगता है कि सर जानबूझ के नहीं कर रहे हैं, जानबूझ के कोई ऐसा काम नहीं करता। और दूसरी चीज़ कि आपका जो पेपर है वो मई में होंगे, तो आराम से अपने करते हैं ना, ठीक है। अभी मैंने पूरा करवा दिया, अभी आप पूरा करके चले जाओगे, फिर मैं भी अकेला, आप भी अकेले, तो वो भी बात नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो इसी कारण क्या है कि थोड़ी सी वीडियो मैं डिले से डालता हूँ। हाँ, कई बार जिस दिन मेरा सही हो जाता है काम, मेरे पास टाइम होता है, तो दो दो भी डाल देता हूँ। आपको पता है तीन तीन वीडियो भी कई बार मैंने डाली हुई हैं। अगर आप मेरी वीडियो काउंट करो ना, और मैं आपको बताता हूँ, लगभग 7 या 8 अप्रैल से मैं ल-, 7 या 8 अप्रैल से मेरी पहली वीडियो आई है। अगर आप मेरी वीडियो काउंट करो तो आप देखोगे डेली की एक वीडियो अपलोड की है मैंने। और आप किसी यूट्यूब चैनल पर देख लेना कि पिछले 7 या 8 महीनों में उन्होंने अपने चैनल पर कितनी वीडियो अपलोड की हैं। तो आप खुद सोचो कि यूट्यूब पर पढ़ाना और जो एक्चुअल क्लास में पढ़ाना वो बहुत ही डिफरेंट है एक दूसरे से। क्लास में पढ़ाने से 45 मिनट वेस्ट होते हैं, मतलब 45 मिनट लगते हैं क्लास में पढ़ाने के लिए। लेकिन यहाँ अगर मुझे 20 मिनट ही पढ़ाना है तो उसके लिए मुझे नोट्स तैयार करना, स्कैन करके उनके पीडीएफ बनाना, फिर उसको क्या है इसका थंबनेल, थंबनेल बनाना, फिर थंबनेल बना के आपको पढ़ाना इस चीज़ को, फिर इसको एडिट करना, यूट्यूब पर अपलोड करना, ठीक है, फिर उसका मोनेटाइजेशन ऑन करना, बहुत बहुत यानी कि लंबी प्रोसेस है। उसके बाद Telegram पर नोट्स डालना, सब कुछ, यानी कि इस कारण क्या है आपको वीडियो थोड़ी स्लो मिल पाती है। यही रीज़न है और कोई रीज़न नहीं है, ठीक है। तो अगर आप सर की मजबूरी समझते हो तो मुझे प्लीज़ कमेंट ऐसे मत किया करो कि सर आप स्लो करवा रहे हो, ऐसे कर रहे हो, वैसे कर रहे हो। बेटा वो मेरी मजबूरी है। हाँ, ऐसा मैं ज़रूर कहता हूँ आपको कि आपका 12वीं का कोर्स मैं रहने नहीं दूंगा बस।
चाहे अपने को लास्ट में 60% कोर्स में से करना पड़े, क्योंकि जो ग्यारहवां बारहवां चैप्टर है ना आपका ऑप्टिक्स वाला, वो काफ़ी बड़ा है, लेकिन अब काफ़ी छोटा कर दिया उन्होंने, और उसमें अपने टॉपिक छोड़ सकते हैं एक टाइम के लिए। हाँ, मैं बाद में करवा दूंगा आपको बारहवीं के एग्जाम के बाद में, अगर अपने को छोड़ने पड़े अब, लेकिन अगर अब अभी कंप्लीट हो गया अपने सारा कुछ तो फिर कोई बात नहीं। वो चैप्टर जो यानी कि ग्यारहवां और बारहवां चैप्टर अगर स्कूल में भी मैं करवाऊँ ना, एक महीना लगता ग्यारहवें और बारहवें चैप्टर में, और वो अब काट काट के और उन्होंने क्या कर दिया, अब उनको मैं दस दिन में ही करवा सकता हूँ, यानी तीसरा हिस्सा ही वो चैप्टर रह गए हैं। तो इसी कारण आपको कह रहा हूँ कि आप टेंशन मत लिया करो कि इतने चैप्टर पढ़े हैं, इतने पढ़े हैं, ये बड़े-बड़े चैप्टर हैं सारे। आठवें नौवें चैप्टर के नोट्स मेरे पास पड़े हैं, उसके मैं तभी डायरेक्ट आपको पढ़ाना होगा, नोट्स नहीं तैयार करने होंगे, ठीक है ना। तो इस कारण क्या है, आप भरोसा रखा करो और आराम से अपनी पढ़ाई करो, नवदीप सर पर विश्वास रखो। मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट वीडियो में, आपके साथ दिल की बातें बहुत कर ली, ठीक है। तब तक के लिए thank you, have a nice day dear students.